नमस्कार छात्रों, हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम व्याकरण और संज्ञा की परिभाषा करेंगे। तो सबसे पहले हम व्याकरण के ऊपर आएँगे कि व्याकरण क्या है। व्याकरण को अंग्रेजी भाषा में ग्रामर कहते हैं। जैसे कि आपको पता है, किसी भी भाषा को सीखने के लिए उसके व्याकरण का ज्ञान होना हमें बहुत ज़रूरी होता है। तो भाषा के लिखने और बोलने में एक रूपता लाने के लिए उसके नियम आदि निर्धारित किए गए हैं कि भाषा के लिखने और बोलने में कि भाषा को इस तरह, इस शब्द को इस तरह लिखा जाएगा और इस तरह उसको बोला जाएगा। तो एक रूपता मतलब सब एक ही जैसा कर लिखे उसको और बोले, यह लाने के लिए क्या किया है, नियम निर्धारित किए गए हैं। जिस शास्त्र में इन नियमों का वर्णन किया जाता है उसे व्याकरण कहते हैं। कि उसे क्या कहते हैं, उसे हम व्याकरण कहते हैं। इस प्रकार व्याकरण की परिभाषा क्या होगी? व्याकरण वह शास्त्र है, शास्त्र मतलब होता है एक किताब। व्याकरण वह शास्त्र है जिससे किसी भी भाषा के शुद्ध बोलने, लिखने और पढ़ने के नियमों का बोध होता है। कि व्याकरण वह शास्त्र है जिससे किसी भी किसी भी भाषा के शुद्ध रूप शुद्ध बोलने, लिखने और पढ़ने के नियमों का बोध होता है। तो यह व्याकरण की क्या है, परिभाषा है। हर हर भाषा का अपना एक व्याकरण होता है जिसके माध्यम से हम उस भाषा को सही रूप में बोलना और पढ़ना सीखते हैं। फिर है व्याकरण के अंग। व्याकरण के मुख्यतः चार अंग होते हैं कि सबसे पहले हम क्या सीखते हैं, उसके बाद क्या सीखते हैं, उसके बाद क्या सीखते हैं। तो व्याकरण के मुख्यतः चार अंग होते हैं। नंबर वन है वर्ण विचार। वर्ण विचार क्या होता है, जिसमें हम ए, आ, ई वर्णमाला सीखते हैं। उसके बाद है शब्द विचार, कि फिर हम शब्द बनाना सीखते हैं। फिर है पद विचार। पद विचार कि शब्द जब वाक्य में प्रयोग होने लगता है तो उसे पद कहते हैं। और अंतिम में क्या, अंत में क्या आता है, वाक्य विचार, कि अंत में हम क्या करते हैं, वाक्य को बनाना सीख जाते हैं। और जब हमें इन सभी चीज़ों का ज्ञान हो जाता है तो हम उस भाषा को अच्छी तरह समझ सकते हैं और लिख भी सकते हैं और बोल भी सकते हैं। तो यह आपकी क्या थी, व्याकरण की परिभाषा। अब आपकी एक दूसरी परिभाषा है संज्ञा। संज्ञा आप पहले भी पढ़ चुके हैं क्योंकि आपका ये पुराना है, पुराना विषय है, हर कक्षा में आप पढ़ते हैं, फिर भी मैं आपको एक छोटा सा बताना चाहूँगी कि जैसे आपको चित्र में दिखाई दे रहा है कि परखर आगरा में रहता है, कि परखर एक बच्चा है जो आपको दिखाई दे रहा है, आगरा में रहता है, उसे बचपन से ही क्रिकेट खेलने का बहुत शौक है। वह अपने माता पिता से कहता है कि वह बड़ा होकर सचिन तेंदुलकर की तरह महान क्रिकेटर बनेगा। गर्मी हो या सर्दी, वह नियम से क्रिकेट का अभ्यास करता है। यह देखकर उसके माता पिता बहुत खुश होते हैं। अब ये देखिए, जो इसमें आपको, जो भी आपको ये लाल रंग से जो भी शब्द लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं, वह सब क्या है? वह सब संज्ञा है। क्योंकि संज्ञा होती है किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। तो अब इन्हीं वाक्यों में हम देखेंगे, परखर, आगरा माता पिता और सचिन तेंदुलकर क्या है? व्यक्तियों के नाम है। तो क्या हो गई? ये संज्ञा है। क्रिकेट खेल का नाम है तो यह भी नाम है, संज्ञा है। आगरा क्या है? स्थान का नाम है तो यह भी क्या है? संज्ञा है। बचपन, सर्दी, गर्मी, खुश, यह क्या है? भावों के नाम है और यह भी क्या है? संज्ञा है। इस प्रकार हम कह सकते हैं किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव आदि के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। फिर इसमें आप कोई भी उदाहरण लिख सकते हो, अपना नाम लिख सकते हो, मेरा नाम लिख सकते हो, अपनी घर की कोई भी चीज़ का नाम लिख सकते हो, आप कहाँ पर रहते हो यह लिख सकते हो। तो इस तरह से आपकी जो है संज्ञा की परिभाषा भी होती है। अब हम आपसे, अब हम आपसे मिलेंगे अगली कक्षा।